टेस्ट मैचेस में जब जब कोई बल्लेबास डेब्यू करता है या बड़े रन बनाता है तो कई साइर रेकर्स जो है वो बनते हुए नजर आते हैं और कई साइर रेकर्स तूटते भी हैं और इसी क्रम में अब श्रेय सेयर का भी नाम सामने आ रहा है क्यों श्रेय सेयर ने ना सिर्फ डेब्यों में शतक बना करके record कायम किया है बलकि जब आखरी पारी यानिकि दूसरी पारी थी कानपूर में वहाँ पर जब 65 रन बना करके आउट वे तो भी उनके नाम एक बड़ उसके बाद श्रेय सेयर का नाम है 170 का अब वो दूसरे नंबर पर आ गए यानिकि नीचे से दूसरे नंबर पर कुल मिला कर देखें तो ये सेकेंड बेस रहे हैं उसके अलामा रोईच शर्मा 177 कोलकाता में वेस्टिनी से खिलाब 2013 में और 2012-2013 में 187 टोटल बनाये थे शि कई सारे रिकर्ड्स की अगर हम बात करने उसमें श्रेय सेयर ने एक रिकर्ड ये भी बनाया है कि गुंडपा विशोनात के बाद वो दूसरे ऐसे क्रिकेटर बने जिन्होंने कानपूर में डेब्यू करते वे शतक जड़ा हुआ है कई सारे रिकर्स इससे पहले भी जब श इंजिन खिडाडियों के रिकर्ड्स की फेहरिस्त में वो शामिल हुए हैं वो सभी बड़े-बड़े बल्लेबास बनते वे नजर आएं बड़ा नाम कमाया उन्हों टेस्क रिकट में उमीद हम करेंगे कि श्रेय सेयर भी ऐसा ही बड़ा नाम कमाया और धेर सारे दिनों त भारती किन की सेवा करें यहीं उमीद हम श्रेय सेयर के बल्ले से करते हैं